सितंबर महिना के एकदम लास्ट वीक में और अक्टबर महिना की एकदम फास्ट वीक में गुलाब की मल्चिंग निसेसारी है अने वाले ठंडाई के टाइम बहुत सारे गुलाब के लिए अभी मल्चिंग बहुत ही मुथत पुर्ण है तो चलिए आज इस वीडियो में देखेंगे गुलाब की पोधे को कैसे मल्चिंग किया जाज सकते है हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू प्लंटो केयर, मैं हूँ आपका गाड़ेना दोस्त विपलब रोस प्लंट की मल्चिंग बहुत ही इंपोर्टेंट है आने वाले ठंड़ाई की टाइम धेरो सारे फूल के लिए यह जो प्रोसेस है इस प्रोसेस से जाना ही पड़ेगा भेरी इजी कोई कठिनाई नहीं है इसमें गुलाब की मल्चिंग के लिए यह सामान होना जोरूरी है यह जो रॉड आप देख रहे है ऐसा रॉड लेना मेरे पास जो है यह थोड़ा छोटा है आप इससे थोड़ा बड़ा लेना एक तरब ऐसा शार्फ होना चाहिए आपकी पोधा जिस मीडिया में है सिंडर में है और मिट्टी में है कोई फरक नहीं है दोनों की प्रसेस सेमी है पटकी एकदम किनारे से धीरे धीरे मीडिया को ऐसा निकल लेना है और ध्यान देना है रूट की डेमेज ज्यादा नहीं हो पटकी उपर से कम से कम दो से धाई इंच तक ऐसा खाली कर लेना है मीडिया ऐसा निकाल लेने के बाद आप इसमें 15 से 20 ग्राम परिमान बोन डास्ट इसमें डालना है एकदम बारिक जो बोन डास्ट मिलते हैं ओ डास्ट नहीं है थोड़ा मोटा साइस की जो बोन डास्ट मिलते हैं ओ ही बोन डास्ट हमें लेना है पहले 8 से 10 ग्राम तक बोन डास्ट ऐसा चिरकाव करके उपर से थोड़ा मीडिया से धाकना है उसके बाद फीर से 10-15 ग्राम बोन डास्ट दे के उपर से फीर से मीडिया से ढग देना है ऐसा दो लेयर करना है इसके बाद इस डांडे से ऐसा दवा देना है इसे क्या होगा इसके अंदर थोड़ा बहुत जो गैप रहे जाते हैं वो ग्याप फील हो जाएगा और पोधा अच्छा से ग्रोव होगा हमारा मल्चिंग हो गए अब ही और एक कम करना बाकी रहे गए पानी देना है सुभे के टाइम मैंने ये मल्चिंग कर रहा हूँ इसलिए मैंने केबल पानी ही दूँगा और साम के टाइम माईको राइजर देना है अगर आप सुभे के टाइम मल्चिंग कर रहा है तो आप भी साम को टाइम ही माईको राइजर उस करना और जिन लोगों ने साम को टाइम मल्चिंग करेंगे आप एक साथ ही माइक्रोराइजा भी दे सकते है माइक्रोराइजा देने के बाद ज्यादा पानी नहीं देना है ज्यादा पानी देने से माइकोराजा पटकी नीचे से बाहर आ जाएगा और नुखसान हो जाएगा इसलिए इतना ही पानी देना है जितना पानी पटकी अंदर रह सकते हैं बस हमारा मल्चिंग की काम कम्प्लिट हो गए आने वाले ठंडाई के टाइम अशा रखता हूँ बहुत सारे फूल देने के लिए हमारा मल्चिंग बहुत ही लाबदायोग होगा आप भी इसी तरह मल्चिंग कीजिए आपकी पोधा भी बहुत सारे फूल देने के लिए तयार हो जाएगे ठंडाई के टाइम So friends, जिन जिन बातों को ध्यान देना चाहिए और जिस प्रोसेस से हमें मल्चिंग करना चाहिए गुला पोधे को इस वीडियो में जानकारी देने की कोशिश किया अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना और ऐसा वीडियो दो बड़ा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना आप भी आपका पोधे के तरह खुश रहिए स्वास्त रहिए धन्नबाद